नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, मैं आप लोग को एनसीईआरटी बुक क्लास ट्वेल्थ भूगोल चैप्टर चार मानव बस्तियाँ पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। प्रश्न नंबर एक, नीचे दिए गए चार विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। क्वेश्चन नंबर एक, निम्नलिखित में से कौन सा नगर नदी तट पर अवस्थित नहीं है? क आगरा, ख भोपाल, ग पटना, घ कोलकाता। क्वेश्चन नंबर दो, भारत की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी एक विशेषता नगर की परिभाषा का अंग नहीं है? क जनसंख्या घनत्व 400 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ख नगर पालिका निगम का होना, ग पचहत्तर प्रतिशत से अधिक जनसंख्या का प्राथमिक खंड में संलग्न होना, घ जनसंख्या आकार पाँच हजार व्यक्तियों से अधिक। क्वेश्चन नंबर तीन, निम्नलिखित में से किस पर्यावरण में परिक्षिप्त ग्रामीण बस्तियों की अपेक्षा नहीं की जा सकती? क गंगा का जलोढ़ मैदान, ख राजस्थान के शुष्क और अर्ध शुष्क प्रदेश, ग हिमाचल की निचली घाटियाँ, घ उत्तर पूर्व के वन और पहाड़ियाँ। क्वेश्चन नंबर चार, निम्नलिखित में से नगरों का कौन सा वर्ग अपने पदानुक्रम के अनुसार क्रमबद्ध है? क विहित मुंबई, बंगलोर, कोलकाता, चेन्नई, ख दिल्ली विहित मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, ग कोलकाता विहित विहीन मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, घ विहीन मुंबई, कोलकाता, दिल्ली, चेन्नई। उत्तर क नंबर एक, ख भोपाल, नंबर दो ग पचहत्तर प्रतिशत से अधिक जनसंख्या का प्राथमिक खंड में संलयन होना, नंबर तीन क गंगा का जलोढ़ मैदान, नंबर चार घ वृहद मुंबई, कोलकाता, दिल्ली, चेन्नई। प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग तीस शब्दों में दीजिए। नंबर एक, गैरीसन नगर क्यों होते हैं? उनका कार्य प्रकार होता है। उत्तर, ब्रिटिश शासनकाल में इन नगरों का उदय गैरीसन नगरों के रूप में हुआ है। यह छावनी नगर भी कहलाते हैं। आंवला, जालंधर, महू, बबीना, उधमपुर आदि गैरीसन अथवा छावनी नगर है। क्वेश्चन नंबर दो, किसी नगरीय संकुल की पहचान किस प्रकार की जा की जा सकती है? उत्तर, पाँच हजार लाख से अधिक जनसंख्या, उच्चतम जनघनत्व तथा उसका बड़ा भाग द्वितीय तृतीय उच्च स्तरीय व्यावसायिक प्रशासनिकीय प्रबंधकीय सेवाओं, आर्थिक गतिविधियों के संलयन होने से किसी नगरीय संकुल की पहचान आसानी से की जा सकती है। क्वेश्चन नंबर तीन, मरुस्थलीय प्रदेशों में गांवों के अवस्थिति के कौन से मुख्य कारक होते हैं? उत्तर, मरुस्थलीय प्रदेशों में जल के अभाव में उपलब्ध जल संसाधनों का अधिकतम उपयोग हो सके, इसके लिए यहाँ सहत बस्तियों की अवस्थिति को अनिवार्य बना दिया है। क्वेश्चन नंबर चार, महानगर क्या होते हैं? यह नगरीय संकुलों से किस प्रकार भिन्न होते हैं? उत्तर, दस लाख से पचास लाख की जनसंख्या वाले नगरों को महानगर कहा जाता है, जबकि नगरीय संकुल कई विशेषीकृत नगरों व महानगरों के विकास तथा विस्तार के परिणाम स्वरूप उनके आपस में प्रकार्यात्मक अंतसंबंध बन जाते के कारण विकसित होते हैं। इसकी संख्या पचास लाख से अधिक होती है तथा घनत्व भी उच्च होता है। प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग 150 शब्दों में दें। नंबर एक, क्वेश्चन नंबर एक, विभिन्न प्रकार की ग्रामीण बस्तियों के लक्षणों की विवेचना कीजिए। विभिन्न भौतिक पर्यावरण के बस्तियों के प्रारूपों के लिए उत्तरदायी कारक कौन से हैं? उत्तर, भारत में मानव बसाव के आकार व प्रकार के आधार पर ग्रामीण बस्तियों को चार वर्गों में रखा जाता है। नंबर एक, गुच्छित, संकलित अथवा आकेदिक गुच्छित ग्रामीण बस्ती घरों का एक सहत अथवा संकुलित प्रारूपी होना है, जो इस जो कि इसके चारों ओर फैले खेतों, खलिहानों और चारागाहों से पृथक होता है। संकुलित प्रारूप में ज्यामितीय आकृतियाँ प्रस्तुत करती गलियाँ व मुख्य मार्ग होते हैं, जैसे आयताकार, अरीय, रेखीय इत्यादि। भारत के उपजाऊ जलोढ़ मैदानों, उत्तर पूर्वी राज्यों, मध्य भारत तथा राजस्थान के जल अभाव वाले क्षेत्रों में गुच्छित अथवा संकुलित बस्तियाँ पाई जाती हैं। सुरक्षा या प्रतिरक्षा कारणों से भी लोग सहत गाँवों में रहते हैं। नंबर दो, अर्धगुच्छित बस्तियाँ। अर्धगुच्छित बस्तियाँ प्राय किसी बड़े गाँव के विखंडन की परिणाम होता है। इसमें ग्रामीण समाज का कोई वर्ग स्वेच्छा से अथवा बलपूर्वक मुख्य गुच्छक अथवा गाँव से अलग थोड़ी दूरी पर रहने लगता है। गाँव के केंद्रीय भाग पर प्रभावशाली लोग काबिज रहते हैं। ऐसे बस्तियाँ गुजरात के मैदान तथा राजस्थान के कुछ भागों में पाई जाती हैं। नंबर तीन, पल्ली बस्तियाँ। जब कोई बस्ती भौतिक रूप से अनेक इकाइयों में बढ़ जाती है किंतु उन सबका नाम एक ही रहता है। ऐसी इकाइयों को देश के अलग अलग भागों में स्थानीय स्तर पर पान्ना, पाड़ा, पाली, नगड़ा, ढाली इत्यादि कहा जाता है। यह विखंडन प्राय सामाजिक एवं मानव जातीय कारकों द्वारा अभिप्रेरित होता है। ऐसे गाँव मध्य और निम्न गंगा के मैदान, छत्तीसगढ़ तथा हिमालय की निचली घाटियों में अधिक पाए जाते हैं। नंबर चार, परिक्षिप्त बस्तियाँ। परिक्षिप्त अथवा एकाएकी बस्ती प्रारूप भारत के मेघालय, उत्तरांचल, हिमाचल प्रदेश तथा केरल के अनेक भागों में छोटी पहाड़ियों की छालों पर, जंगलों में तथा भूभाग की अत्यधिक विखंडित प्रकृति वाले स्थानों पर देखने को मिलता है। ग्रामीण बस्तियों के विभिन्न प्रकारों के लिए अनेक कारक और दशाएँ उत्तरदायी होती हैं। जैसे नंबर एक, भौतिक कारक, भूभाग की प्राकृतिक ऊंचाई, जलवायु तथा जल की उपलब्धता। नंबर दो, सांस्कृतिक और मानव जातीय कारक, सामाजिक संरचना, जाति और धर्म। नंबर तीन, सुरक्षा संबंधित कारक, चोरियों और डकैतियों से सुरक्षा। नंबर दो, क्या एक प्रकार वाले नगर की कल्पना की जा सकती है? नगर बहु बहु प्रकारात्मक प्रकारात्मक क्यों हो जाते हैं? उत्तर, नगर अपने प्रकार्यों में स्थिर नहीं है। इनके गतिशील स्वभाव के कारण विशेषीकृत नगरों के प्रकारों में परिवर्तन हो जाता है तथा वे लोगों को अनेक सेवाएँ प्रदान करने वाले आर्थिक नोट के रूप में कार्य कार्य करते हैं। अतः वर्तमान समय में एक प्रकार वाले नगर की कल्पना नहीं की जा सकती। तेज़ी से बढ़ती जनसंख्या तथा लोगों की इच्छाओं व आकांक्षाओं को संतुष्ट करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले नगरों को महानगर तथा उनके बाद मेगानगर बनने में अधिक समय नहीं लगता है। बीसवीं शताब्दी के दौरान भारत में नगरीय जनसंख्या ग्यारह गुना बढ़ी है। भारत की साठ प्रतिशत नगरीय जनसंख्या प्रथम श्रेणी के नगरों में रहती है तथा कुल नगरीय जनसंख्या का इक्कीस प्रतिशत भाग के छः मेगानगरों में निवास करती है। लोगों की आवश्यकताएँ बढ़ने पर विशेषीकृत नगर की महानगर तथा उसके बाद मेगा नगर नगरीय संकुल संकुल बनने पर बहु प्रकारात्मक बन जाते हैं, जहाँ उद्योग, वाणिज्य, व्यवसाय, प्रशासन, परिवहन तथा अन्य प्रकार की उच्च स्तरीय सेवाएँ महत्वपूर्ण हो जाती हैं। प्रकार इतने अंतर्ग्रथी हो जाते हैं कि नगर को किसी विशेष प्रकार वर्ग में वर्गीकृत नहीं किया जा सकता, बल्कि नगर के क्षेत्र विशेष किसी विशेष कार्य, विशेष प्रकार के लिए जाने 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 लगते हैं। जैसे दिल्ली में नेहरू प्लेस कंप्यूटर के लिए, भागीरथ प्लेस इलेक्ट्रिकल सामान के लिए, लाजपत राय मार्केट इलेक्ट्रॉनिक सामान के लिए तथा गांधीनगर रेडीमेड गारमेंट के लिए इत्यादि। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.